हेलो दोस्तों एक बार फिस्टे स्वाकत है अमारी यूटूब चैनल में आपका दोस्तों आज की इस वीडियो के इंदर हम रिव्यू करेंगे गेलेक्सी A6 और गेलेक्सी A6 प्लस के बारे में दोस्तों दक्षिन को ही है कि स्मार्टफोन कंपनी सेमसंग ने अपने दो नए स्मार्टफोन को गेलेक्सी A और गेलेक्सी A6 प्लस को लांच कर दिया है अग दोस्तों जान लेते हैं कि A6 के नए नए स्पेसिफिकेशन क्या क्या कहते हैं इस फॉन के अंदर आपको मिल जाएगी 5.6 इंच की सूपर एमोलेडी इंफिलिटी डिस्प्लेइ जिसके साथ दोस्तों आपको 1.6 GHz का EctoCore Exonious Processor 787014 NMS Processor आपको मिल जाएगा 3GB RAM के साथ 32GB स्टोरेज को सपोर्ट करता है और 4GB RAM के साथ 64GB स्टोरेज को सपोर्ट करता है अगर मार्कर वे स्टेजिस के साथ ऐसे अगर आप इसको 256GB तक भी इसको बढ़ा सकते हैं फोन के अंदर आपको Android का Oreo Update मिल जाएगा जो की 8.0 पर चलेगा फोन के अगर रियल केमरी की बात करें दोस्तों तो LED फ्लेश के साथ साथ इसका जो केमरा है दोस्तों उसमें 16 मेंक पिक्सल का आपको केमरा मिल जाता है बेक पेनल में आपको finger presence मिल जाता है और activity के लिया से अगर बात करते हैं समसंग के लिए सी A6 के specification क्या करते हैं इस फोन के अंदर आपको 6 इंच की Full HD Super AMOLED स्क्रीन मिल जाती है और Infinity Display मिल जाता है इसके साथ ही फोन के अंदर आपको 1.8 GHz का Core Core का Snapdragon Procession 450 मिल जाता है 3 GB RAM के साथ 32 GB के storage में यह उपलबद है इसके साथ ही दोस्तो 4 GB RAM के साथ 64 GB के storage में आपको मिल जाएगा Micro SD की काहस देश है इसको आप 256 GB तक बढ़ा सकते हैं और फोन के अंदर operating system की गर बात करते हैं दोस्तों तो Android का 8.0 इस पर चलता है फोन में dual real है आपको LED flash मिल जाते हैं 16 MP और 5 MP का आपको 2 real camera मिल जाते हैं और LED flash के साथ 24 MP का front facing camera मिल जाता है अगर बेटरी की बात करें दोस्तों तो इसके अंदर आपको 35 MP की बेटरी मिल जाती है लोंग ट्लास्टिक बेटरी है दोस्तों काफी साथ चलती है आपको पसंद आए तो फ्रीज हमार वीडियो को लाइक करें शियर करें और ऐसे ही लेटिस टप्रिक लिए हमाँ चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें